सो ट्रेडर्स, डेट है आज 27 अक्टूबर 2022, टाइम हो रहा है पाँच बज के तिरपन मिनट, मार्केट क्लोज हो चुका है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे एक तो हमारी फाइनल पोजीशन जो भी रही है आज के दिन एंड क्या सेटअप था हमारा वो हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर करता हूँ, आज के दिन मैंने दो ट्रेड लिए थे निफ्टी में। ओके, तो पहली ट्रेड में हम लोगों का एसएल हिट हुआ था, सेकंड ट्रेड में हम लोगों को टारगेट अचीव हुआ था। ओके, तो दोनों ही ट्रेड का मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पर सेटअप डिस्कस करने वाला हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि आज के दिन जो सेटअप था उसके लिए मार्केट ने मेरा पेशेंस टेस्ट किया था और मैंने किस हिसाब से अपने जोन में आने का मार्केट का वेट किया था उस हिसाब से मैंने अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट कराया था, वो सारी चीजें मैं यहाँ आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा। ओके, तो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं हमारी आज की फाइनल पोजीशन क्या रही है। तो दोस्तों आज की हमारी फाइनल पोजीशन है बारह हजार सत्तर रुपए एज एन इंट्राडे हम लोगों ने आज के दिन बुक किया है। ओके, तो ये जो डिजिटल प्रॉफिट की ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहाँ पर हमारा सेटअप। ओके, तो सेटअप क्या था, सेटअप मैं आप लोगों को यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ, उसके लिए हम लोग आते हैं चार्ट पर। ओके, तो चार्ट पर आते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर कर देता हूँ, मैंने आज ट्रेड किया था निफ्टी में, जबकि आ, मैंने बैंक निफ्टी को अवॉइड किया था। वो क्यों किया था उसके पीछे भी एक रीजन है। रीजन क्या है दोस्तों, सिंपल, आज जो बैंक निफ्टी दोस्तों कहीं ना कहीं एक रेंज के अंदर रेंज बाउंड हो रखा था, साइडवेज हो रहा था फुल डे। ओके, और बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो देखिए दोस्तों निफ्टी में एक अच्छा खासा हमें ट्रेंडी मार्केट देखने को मिला था स्टार्टिंग से ही। मार्केट गैप अप खुला, गैप अप के बाद में यहाँ से डाउन आया, डबल टॉप बनाते हुए मार्केट नीचे आया और कहीं ना कहीं एक यहाँ पर वेज पे चैनल पैटर्न बनाते हुए मार्केट डाउन साइड में आ रहा था। ओके, तो मैं वेट कर रहा था दोस्तों इस चैनल पैटर्न के ब्रेकआउट का। कौन से चैनल पैटर्न का, इस वाले चैनल पैटर्न के ब्रेकआउट का। ओके, तो मेरे मार्केट ने हमें इसका ब्रेकआउट कहाँ दिया दोस्तों, ऑलमोस्ट दो बजे के आसपास। पूरे दिन मैं मार्केट को वॉच करते रहा था और यहाँ वेट कर रहा था अपने जोन में आने का। ओके, तो जोन क्या था वो है इंपॉर्टेंट। बात करते हैं पहली ट्रेड की। ओके, तो मेरी जो फर्स्ट ट्रेड थी दोस्तों, फर्स्ट ट्रेड मेरी एग्जीक्यूटिव, जैसे कि यहाँ पर देखिए सेटअप ऑलरेडी यहाँ बना हुआ है, मेरा यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूटिव थी इस ब्रेकआउट के बाद। ओके, इस ब्रेकआउट के बाद में मैंने यहाँ पर अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट कराया ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास, जैसे इस जोन को यहाँ से ब्रेक किया। ओके, देन मार्केट ने हमारी एंट्री के बाद में देखिए मार्केट में अच्छा खासा यहाँ पर रिवर्सल देखने को मिला था और मेरा स्टॉप लॉस प्लान था ऑलमोस्ट इस जोन के आसपास का। जैसे मार्केट इस जोन पे आया मैंने अपनी पोजीशन यहाँ से स्क्वायर ऑफ कर दी और इस ट्रेड में हम लोगों ने बुक किया था ऑलमोस्ट 4000 प्लस के सैंतालीस सौ के आसपास का मैंने यहाँ पर लॉस बुक किया था। ओके, तो ये तो हो गया हमारा यहाँ पर करंट ट्रेड का लॉजिक। ओके, तो इसका सेटअप क्या था? सेटअप सिंपल था दोस्तों। एक तो ये जिस हिसाब से मार्केट ने स्टैंड लाइन से रिजेक्शन लिया, one two three four five six और यहाँ पर सिक्स, यानी फाइव टू सिक्स हम यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशन थी दोस्तों कि मार्केट यहाँ से अब इसको ब्रेक करेगा तो एक अच्छी खासी रैली कर सकता है अप टू this level और दिस लेवल तक का। तो मेरी इस जोन के हिसाब से मेरा टारगेट मतलब ट्रेड को एग्जीक्यूट कराया था मैंने कि ऑलमोस्ट यहाँ से 30 से 40 पॉइंट की निफ्टी जो है रैली कर सकता है और उस हिसाब से हम अपना यहाँ पर ऑप्शंस में एक अच्छी ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। बट लेकिन हमारे ट्रेड लेने के बाद मार्केट आया हमारे अपोजिट में और हम लोगों ने यहाँ पर लॉस बुक किया। देन इसके बाद में दोस्तों मैंने यहाँ रिकवरी के लिए नहीं सोचा, मैंने वेट किया पेशेंसली। एक्चुअली हमारे लिमिट यहाँ पर खत्म हो चुकी है एक ट्रेड में, बट लेकिन मैंने यहाँ पर वेट किया। क्या वेट किया था कि मार्केट ने जिस हिसाब से यहाँ पर डाउन साइड में रैली की हुई थी, ओके, तो मैं यहाँ वेट कर रहा था कि एक फिबो का लेवल के हिसाब से अगर मैं बड़े टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हम अगर फिबो का लेवल लगा करके देखते हैं, रिसेंट जो लो लगा था यहाँ से और रिसेंट हाई का, ओके, स्विंग लो से स्विंग हाई का, तो देखिए एग्जैक्ट 50% के लेवल का यहाँ पर मैं वेट कर रहा था इसको रिटेस्ट होने का। ओके, मार्केट ने हमारा स्टॉप लॉस हिट करने के बाद में 50% के लेवल को यहाँ पर रिटेस्ट किया था। देन उसके बाद में मैंने यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम पर क्या वेट किया कि इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का। मार्केट ने जैसे इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद में मैं यहाँ थोड़ा और वेट कर रहा था कि मार्केट नीचे आए तो कहीं ना कहीं काइंड ऑफ डबल बॉटम बनाते मार्केट अपसाइड में जा सकता है। और जैसी मेरी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन थी, प्रेडिक्शन किया था, जो मेरी थ्योरी थी उस हिसाब से मार्केट ने किया, डिप लगाया, हाई लगाया, अगेन यहाँ से इस ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करके डिप लगाया और यहाँ से एक अच्छी खासी हमें रैली देखने को मिली। मेरी एंट्री कहाँ थी? मेरी एंट्री थी दोस्तों इस वाले नेक लाइन के ऊपर, डबल बॉटम की इस नेक लाइन के ऊपर मैंने एंट्री प्लान की हुई थी। जैसे मार्केट इस लेवल पे आया मैंने अपनी एंट्री प्लान कर दी। अब जो टारगेट मैं इस लेवल के आसपास का एक्सपेक्ट कर रहा था, अब मैंने यहाँ का टारगेट प्लान नहीं किया, मैंने थोड़ी हैवी क्वांटिटी में काम किया और यहाँ पर देखिए मैंने इस जोन का एग्जैक्ट इसी, क्योंकि ये अभी रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता था, यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट किया होता, तो मैं इस जोन का ही टारगेट प्लान करा था। और देखिए फर्स्ट कैंडल में हमारा टारगेट अचीव हो गया था। तो ये होता है दोस्तों परफेक्ट सेटअप का, परफेक्ट आप पेशेंसली वेट करते हो अपने सेटअप के लिए, मार्केट का अपने जोन में आने का, तो आपको ऐसे ही रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और इस ट्रेड में हम लोगों ने बुक किया था ऑलमोस्ट 17,000 के आसपास का प्रॉफिट। तो देखते हैं ऑर्डर बुक। ऑर्डर बुक में अगर हम लोग देखते हैं तो हमारी जो लास्ट ट्रेड थी उसका मैं आप लोगों को ऑर्डर बुक यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने लास्ट में जो ट्रेड ली थी वो ऑर्डर मेरा एग्जीक्यूट हुआ था 2800 क्वांटिटी में, मैंने 7 के प्रीमियम पे मैंने इसको बाय किया था। ओके, 17,700 का कॉल ऑप्शन। ओके, तो इसका मैं ट्रेड टाइम भी आप लोगों को दिखा देता हूँ कि देखिए हम लोगों ने कितना इंस्टेंट प्रॉफिट बुक हुआ था विद इन 9 सेकंड में। अगर मैं इसका डिटेल दिखाता हूँ तो देखिए तीन बज के उनतालीस सेकंड पर हम लोगों की यहाँ जो ट्रेड है वो एग्जीक्यूट हुई थी। देन यहाँ पर ये देखिए टारगेट कहाँ बुक किया था, पलक झपकते दोस्तों, यानी कि तीन बज के अड़तालीस सेकंड में हमारा टारगेट अचीव हो चुका था। तो दोस्तों ये परफेक्ट सेटअप के हिसाब से अगर हम ट्रेड लेते हैं तो इस हिसाब से इंस्टेंट हमारा टारगेट अचीव हुआ था। अगर चार्ट देखते हैं तो देखिए दोस्तों एंट्री के बाद में देखिए यहाँ पर हमारी कहीं एग्जिट हो चुकी थी हमारी एंट्री, ओके, इस लेवल के आसपास कहीं, बट लेकिन देखिए बाद में मार्केट कितना ऊपर गया हुआ है और अच्छी खासी रैली की थी। बट लेकिन जो हमारा यहाँ पर परफेक्ट प्लान था एज पर द इंडेक्स, हम लोगों ने अपना टारगेट बुक कर लिया था जैसे यहाँ पर इंडेक्स का इस जोन के आसपास आया। ओके दोस्तों, ओके, तो यहाँ पर हम लोगों का जो 4700 के आसपास का जो लॉस था वो डिडक्ट होने के बाद में हमारे पास जो बचा बारह हजार सत्तर रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिला आज के ट्रेड में। ओके, तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, प्रॉफिट नहीं दोस्तों, ये है सेटअप्स। इस ट्रेड के सेटअप में हमारे में कोई गड़बड़ नहीं थी, बहुत परफेक्ट सेटअप था। यहाँ पर भी सेम वही लॉजिक था, यहाँ पर मल्टीपल टाइम पर रिटेस्ट हुआ, ब्रेकआउट हुआ, साथ ही साथ में यहाँ पर फिबो का यहाँ जो 38% और 50% के लेवल के बीच से सपोर्ट ले रहा था, मल्टीपल टाइम पे सपोर्ट लिया हुआ था, और साथ ही साथ में हम लोगों को यहाँ पर बैंक निफ्टी में भी एक ब्रेकआउट देखने को मिला था। तो उस हिसाब से मैंने अपनी ट्रेड को प्लान किया था, और बट लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम लोगों का स्टॉप लॉस प्लान हो हिट हुआ था। लेकिन दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मैंने जो जोन डिफाइन किया हुआ था वहां पर मैं एग्जिट हुआ था। अगर मैं मान लो लास्ट तक रुके रहता तो शायद मैं इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर देता, भले ही बाद में मार्केट हमारे कॉस्ट टू कॉस्ट आता, बट लेकिन इतना प्रॉफिट जो मैंने लिया ये नहीं ले पाता मैं शायद, और कहीं ना कहीं इस ट्रेड में फंसा होता। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अपना स्टॉप लॉस प्लान करके चलो, अपनी रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से ट्रेड करना चाहिए, तो उसी को मैंने यहाँ पर रखते हुए ओके आज प्रॉफिट बुक किया है। तो प्रॉफिट क्या था मेरा, माइंडसेट का। माइंडसेट क्या था, प्रॉपर बाइंग के लिए देख रहा था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे ब्रेकडाउन देखने को मिला था, यहाँ ब्रेकडाउन देखने को मिला था, मैंने सेलिंग को अवॉइड किया था। हम लोगों को यहाँ पर इसमें ऑलरेडी यहाँ पर यहाँ पर भी ब्रेकडाउन देखने को मिला था, और बैंक निफ्टी में भी मुझे अपॉर्चुनिटी देखने को मिली थी, बट लेकिन जिस साइडवेज मार्केट था तो मैंने आज बैंक निफ्टी को अवॉइड किया और निफ्टी ट्रेड किया, और प्रॉपर माइंडसेट के हिसाब से जैसा था कि मुझे बाई करना है तो बाइंग के हिसाब से अपने सेटअप फाइंड किया और अपने यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो इंपॉर्टेंट चीज थी क्या थी, मेरा यहाँ पर पेशेंस और माइंडसेट, तो इन दोनों की वजह से यहाँ पर मेरा पैसा बना है। ओके, तो सिंपल दोस्तों आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि मैंने किस सेटअप पे और किस हिसाब से किस माइंडसेट के साथ में काम किया हुआ है। I hope आप लोगों को मैं अच्छे से सेटअप एक्सप्लेन कर पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you दोस्तों।